प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल StudyWithPradeep पे। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग क्लास 10th की बायोलॉजी स्टार्ट कर रहे हैं। chapter number 1 है, एनसीईआरटी के जो टॉपिक्स है उसी को हम लोग टॉपिक वाइज डिस्कस करते हुए आगे बढ़ेंगे, जिसे हम आपको शॉर्ट में बताते चलेंगे। आप अपनी एनसीईआरटी को रीड कर लेंगे, जिससे क्या होगा, बहुत आसानी होगी, आप चैप्टर को आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। तो बात कर रहे थे यहाँ पे chapter number 1 है आपका बायोलॉजी का। इसके फर्स्ट वीडियो में हम लोगों ने सिलेबस, कंटेंट्स वगैरह डिस्कस कर लिए। अगर यदि आप नहीं देखें तो ज़रूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। पहला चैप्टर है, पहली बार स्टार्ट होने चल रहा है, यानी सेकंड टॉपिक जो सेकंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो हमने सिलेबस, कंटेंट वगैरह डिस्कस किया, सेकंड वीडियो आपका है और चैप्टर स्टार्ट होता है आपका यहाँ से, व्हाट इज living things, यानी living things से आप क्या समझते हैं। तो एनसीईआरटी में इसके बारे में डिस्कस किया गया और जहाँ पे बताया गया कि आपने हार्स को देखा है, आपने हेन को देखा है, आपने फिश को देखा है, आप ह्यूमन बीइंग को देखें, ग्रो करते हुए प्लांट देखें, यानी अपने चारों तरफ जो सराउंडिंग मीडियम है, इस सराउंडिंग मीडियम में अगर आपने देखा होगा तो living things आपको दिखाई पड़ते हैं। कहीं पे प्लांट है तो कहीं पे बैक्टीरिया है, कहीं पे एनिमल है तो कहीं पे तैरती हुई फिश है, तो अलग-अलग तरह के ह्यूमन बीइंग हैं। ये सभी आपके क्या है, living things हैं। अब इस living things में जैसा कि आपने क्लास 9th में एक टॉपिक पढ़ी थी जिसका नाम था डाइवर्सिटी ऑफ लिविंग वर्ल्ड, उसमें आपने पढ़ा था कि पूरे लिविंग सिस्टम को कितने ग्रुप में बांट दिया गया, 5 किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन में बांट दिया गया। आप पढ़े थे, आपको याद भी होगा, हम एक्सपेक्ट करते हैं कि आप उसका आंसर देंगे। तो आप बताएंगे, पहला है कि किंगडम मोनेरा था। किंगडम मोनेरा के अंदर जो हम रखे थे प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म रखे थे। किसको रखे थे? प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म को रखा गया था किंगडम मोनेरा के अंतर्गत। किंगडम मोनेरा में जो हम लोगों ने प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म को रखा था, उसमें से प्रोकैरियोट का जो एग्जाम्पल होता था वो कौन होता था? बैक्टीरिया होते थे, ठीक है। और कौन होता था? साइनोबैक्टीरिया होता था, जिसे आप लोग बी जी ए कहते हैं। बी जी ए मतलब ब्लू ग्रीन एल्गी कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद आप कौन, तो ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं? किंगडम मोनेरा, जो जिसके अंतर्गत सभी प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म रखे जाते हैं। तो ये भी क्या है, living things, यानी आप कह सकते हैं बैक्टीरिया हो, साइनोबैक्टीरिया हो या ब्लू ग्रीन एल्गी जिसे कहते हैं, ये सभी किस में आते हैं? living things में आते हैं। सेकंड जो आपने क्लासिफिकेशन पढ़ा था 5 किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन में, जो सेकंड किंगडम आपने डिस्कस किया था वो किंगडम था किंगडम प्रोटिस्टा। किंगडम प्रोटिस्टा और किंगडम प्रोटिस्टा में आपने किसको रखा था? सभी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को। किसको? यूनिसेलुलर और यूकैरियोटिक। किसको? यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म को। यानी यहाँ से यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म आना शुरू हो गए थे, तो सभी यूनिसेलुलर और यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म को कहाँ रखा गया था? किंगडम प्रोटिस्टा में। अब प्रोटिस्टा में यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म आ गए। यूनिसेलुलर का जो एग्जाम्पल हुआ करता था, यूनिसेलुलर का एग्जाम्पल आप बताइए कौन होता था? तो यूनिसेलुलर का जो एग्जाम्पल होता था वो आपका अमीबा हो जाता था, पैरामीशियम हो जाता था और युगलिना हो जाता था। कौन? युगलिना। युगलिना को आप और कहते हैं, युगलिना को कहा जाता है कनेक्टिंग लिंक बिटवीन किसमें? प्लांटी और एनिमेलिया, यानी एनिमल और प्लांट के बीच का क्या है? कनेक्टिंग लिंक है। कौन? युगलिना जो है एनिमल और प्लांट के बीच का क्या है? कनेक्टिंग लिंक है। कौन? युगलिना एनिमल और प्लांट के बीच का क्या है? कनेक्टिंग लिंक है। कौन? युगलिना। क्लियर रहेगा, याद रहेगा। आपसे प्रश्न यही पूछा जाता है कि उस प्लांट का नाम बताइए जो क्या है, कनेक्टिंग लिंक है किसके बीच में? प्लांट और एनिमल के बीच में। तो कहेंगे कि आप उस जीव का नाम बताइए, उस ऑर्गेनिज्म का नाम बताइए। युगलिना एनिमल है, प्लांट नहीं है, माफ करिएगा। तो युग आपसे पूछा जाता है कि उस ऑर्गेनिज्म का नाम बताइए जो क्या है, जल्दी बता दीजिए, प्लांट भी है और एनिमल भी, दोनों जैसा बिहेवियर करता है, तो उसका नाम कौन है? युगलिना। क्लियर है। उसके बाद किसमें आता है? प्रोटिस्टा किंगडम के अंतर्गत आता है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म आता है। उसके बाद तीसरा किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन हमारा था किंगडम फंजाई। कौन था? Kingdom fungi. Kingdom fungi के अंतर्गत जो ऑर्गेनिज्म आते हैं इसमें कौन आते हैं? हेट्रोट्रॉपिक प्लांट आते हैं। कौन? हेट्रोट्रॉपिक प्लांट। और ये भी कैसा होता है? यूकैरियोटिक होता है। कैसा होता है? यूकैरियोटिक होता है। तो हेट्रोट्रॉपिक प्लांट आते हैं किसमें? किंगडम, जल्दी बताइए, किंगडम फंजाई में हेट्रोट्रॉपिक प्लांट। अब हेट्रोट्रॉपिक प्लांट उस प्लांट को कहते हैं जिसके अंदर यह एबिलिटी नहीं होती कि वो सिंपल इनऑर्गेनिक मटेरियल से अपने फूड को प्रिपेयर कर सके, बना सके। यह भी फूड के लिए किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के ऊपर या किसी प्लांट के ऊपर डिपेंड होता है। तो वो बाद में पढ़ेंगे, उसे सिम्बियाटिक एसोसिएशन कहते हैं, आएगा आगे बताएंगे। तो हेट्रोट्रॉपिक प्लांट होता है, क्या कहते हैं? फंजाई कहते हैं, ठीक है। उसके बाद जो फोर्थ किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन था, किंगडम कौन था? प्लांटी। कौन किंगडम था? तो आप कहेंगे किंगडम प्लांटी था। तो किंगडम प्लांटी कैसा है? और ये भी living things है। और फाइव किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन में जो फाइव किंगडम था वो किंगडम एनिमेलिया, ये भी living things है। तो टोटल कितने living things हो गए? पांचों किंगडम प्रोटिस्टा से लेकर के और प्लांट एनिमेलिया तक के फाइव किंगडम सिस्टम के सारे ऑर्गेनिज्म क्या हैं आपके? living things हैं। क्लियर है। अब living things किसे कहते हैं? तो living things उसे कहते हैं जिसके अंतर्गत क्या होती है? लाइफ होती है और वो अपने लाइफ की सभी नेसेसिटी को फुलफिल करने की एबिलिटी रखता है। क्या होती है? लाइफ होती है और अपने लाइफ की सभी नेसेसिटी को फुलफिल करने की क्या रखता है? एबिलिटी रखता है, यानी ताकत रखता है, क्षमता रखता है, उसे हम लोग living things कहते हैं। एग्जाम्पल कौन है? तो आप कह देंगे फाइव किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन के अंतर्गत आने वाले सभी एनिमल, सभी प्लांट, सभी ऑर्गेनिज्म जो होते हैं फाइव किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन में आर एच व्हिटेकर के द्वारा कब रखा गया था? 1969 में। उन सभी को हम लोग क्या कर देते हैं, जल्दी बताइए क्या कहते हैं उन्हें? living things कहते हैं। क्लियर है। I hope कि आपको कोई डाउट नहीं होगा। अब आप अपनी एनसीईआरटी उठाएंगे और एनसीईआरटी में पढ़ेंगे, बहुत सारी स्टोरी दी गई, जैसे कि च्यूइंग करते हुए वहाँ पे काऊ के बारे में कहा गया है, ठीक है। उसके बाद रन करते हुए हार्स के बारे में कहा गया है, फ्लाई करते हुए बर्ड्स के बारे में कहा गया है, स्विमिंग करते हुए फिश के बारे में बताया गया, तो ग्रो करते हुए प्लांट के बारे में एग्जाम्पल लिया गया, तो सभी क्या है living things के अंतर्गत आते हैं। आपके एनसीईआरटी में सबके बारे में डिस्कस किया गया है। इजी है, कुछ हार्ड नहीं है, इसे आप आसानी से समझ सकते हैं। अगर हम इसी टर्म को इकोलॉजी की भाषा में पढ़ें, जैसे कि आपके पांचवा चैप्टर जो है इकोलॉजी जब आएगा तो उसमें इसी को हम लोग क्या कहते हैं, बायोटिक ऑर्गेनिज्म कहते हैं। क्या कहते हैं? बायोटिक। बायोटिक मीन्स क्या हो जाएगा, living things. और जब हम इसी को एबायोटिक कहेंगे तो एबायोटिक मीन्स क्या हो जाता है, नॉन living things हो जाता है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन जो आपका पूछा जाता है यहाँ से वो है what is life span. Life span क्या होता है? लाइफ स्पान मतलब होता है जीवन काल। जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं उनकी कुछ सर्टेन लाइफ होती है, उस लाइफ के बाद उनकी डेथ हो जाती है। उनका ग्रो पहले क्या होता है, उनका बर्थ होती है, बर्थ के बाद ग्रो करते हैं, डेवलप करते हैं, फिर न्यू ऑर्गेनिज्म का प्रोडक्शन करते हैं जिसे रिप्रोडक्शन कहते हैं, और फिर एक इस टाइम आता है कि जब उनकी क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है, एजिंग होती है, एजिंग के बाद क्या होती है, नेचुरल डेथ हो जाती है। तो वही कह रहा है कि since birth to till death, यानी सिंस बर्थ जब से पैदा होता है उससे लेकर के since birth to natural till death, यानी सिंस बर्थ से कब तक, नेचुरल नेचुरल डेथ तक का जो पीरियड होता है उसी पीरियड को हम लोग क्या कहते हैं, लाइफ स्पान कहते हैं। अब यह लाइफ स्पान हर एक ऑर्गेनिज्म का अलग अलग होता है। कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो कुछ पल की लाइफ होती है, कुछ सेकंड की लाइफ होती है, कुछ मिनट की लाइफ होती है, जबकि कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो थाउजेंड ऑफ ईयर की लाइफ स्पान पाई जाती है। लाइफ स्पान में एक चीज़ आप याद रखिए, क्वेश्चन पूछा गया है कि लाइफ स्पान के लिए क्या जो है साइज जरूरी होती है, तो साइज कभी भी कंपेयर नहीं करती लाइफ स्पान से, साइज से कोई मतलब नहीं होता है। एग्जाम्पल के लिए जैसे आप ले लें, एक पैरेट है और एक क्रो है। क्रो और पैरेट दो ऑर्गेनिज्म हैं, दोनों एक ही ग्रुप के हैं, दोनों किस में हैं, एप्स के। किसके हैं, एप्स यानी पक्षी वर्ग के हैं, और सभी ये बर्ड्स हैं, दोनों बर्ड्स हैं, दोनों क्या हैं, एनिमल में आते हैं। ठीक, दोनों की साइज को अगर हम लोग कंपेयर करें तो size near about hundred ninety nine percent same है, लेकिन अगर लाइफ स्पान की बात करेंगे तो जहाँ पे क्रो की लाइफ स्पान 14 ईयर है, वहीं पे जो क्रो की लाइफ स्पान है, क्रो की कितनी है, 15 ईयर है, तो वहीं पे पैरेट की लाइफ स्पान कितनी हो जाती है, 140 ईयर से लेकर के 150 ईयर तक। तो इतना लाइफ स्पान 140 ईयर कर दीजिए, 140 ईयर किसका हो जाता है, पैरेट का, और 15 ईयर किसका हो जाता है, क्रो का। तो इतना साइज का लाइफ स्पान पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। एसर्शन रीजन का क्वेश्चन है, the effect of size of life span, क्या लाइफ स्पान पे साइज का इफेक्ट पड़ता है, तो आप कहेंगे नो, लाइफ स्पान पे साइज का इफेक्ट नहीं पड़ता है। एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको बताया कि दोनों एक ही ग्रुप के हैं, दोनों किस में, पक्षी वर्ग में आते हैं यानी एप्स में है, बर्ड्स हैं दोनों। कौन है, क्रो है और कौन है, पैरेट है। क्रो की लाइफ स्पान कितनी है, 15 ईयर है, जबकि पैरेट की 114 ईयर है। तो लगभग इतना अंतर पाया जाता है, दोनों की साइज सेम है। तो आपको बस इतना याद रखना है, लाइफ स्पान किसे कहते हैं, सिंस बर्थ, जिस दिन पैदा हुआ, जब पैदा हुआ तब से लेकर के नेचुरल डेथ तक, एक्सीडेंटल डेथ, डिजीज डेथ नहीं, नेचुरल डेथ हो, ग्रो करे, डेवलप करे, उसके बाद उसकी डेथ हो, तो एजिंग आए, एजिंग के बाद डेथ हो, नेचुरल डेथ तक का जो पीरियड होता है उसे लाइफ स्पान कहते हैं। इस पे साइज का कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता। यह क्वेश्चन पूछा गया था, तो अगर आपसे पूछा जाए क्या लाइफ स्पान पे साइज का इफेक्ट पड़ता है, तो आप कहेंगे नो, साइज का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। आगे बढ़ जाए, अब आपसे पूछा जाता है what is the characteristic feature of living things. Living things का कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या होता है, कैसे हम डिफाइन करेंगे कि this particular things are living things are this particular things are that particular things are non living things, कैसे हम डिफाइन करेंगे, तो इसे हमें बताना होगा। जैसे मान लीजिए कोई भी ऑर्गेनिज्म है या कोई भी थिंग्स है, कोई भी पार्टिकल्स है, कोई भी ऑर्गेनिज्म, तो कैसे हम बताएंगे कि लिविंग है कि नॉन लिविंग है। आपसे एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आपको बताना है कि virus are living things are non living things. आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि वायरस लिविंग है कि नॉन लिविंग है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए और इसका आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। हम होप करते हैं कि आप बताएंगे वायरस क्या है, कनेक्टिंग लिंक है किसकी, living things और नॉन living things. तो आपको बताना वायरस लिविंग है कि नॉन लिविंग है। वायरस जब लिविंग बॉडी में होता है तो कैसा होता है, जल्दी से बताइए। वायरस जब लिविंग बॉडी में होता है और जब नॉन लिविंग बॉडी में होता है यानी नॉन living things में होता है तो कैसा होता है, इसके बारे में आंसर हम लास्ट में वीडियो को देने वाले हैं, तो आप वीडियो में बने रहें, 2 मिनट का वीडियो और है। तो बात कर रहे थे what is characteristic feature of living things. Living things का कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है, किसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि this particular things is living things and that particular things is non living things. तो फर्स्ट इज द ग्रोथ. पहली थिंग्स क्या है, ग्रोथ है। ग्रोथ के आधार पे हमें बता सकते हैं कि जो living things होते हैं ग्रो करते हैं। जैसा कि आपने पढ़ा था क्लास नाइन्थ में कि जो living things होते हैं वो living things क्या काम करते हैं। living things के अंतर्गत एक कैरेक्टर पाया जाता है कि सेल, सेल से टिश्यू का फॉर्मेशन, टिश्यू से आर्गन, आर्गन से आर्गन सिस्टम, आर्गन सिस्टम से बॉडी का फॉर्मेशन, यानी इसमें ग्रोथ पाई जाती है, ग्रोथ देखी जाती है। living things में क्या देखी जाती है, ग्रोथ देखी जाती है। तो पहला फीचर हो गया, इसके बारे में डिटेल स्टडी हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट है आपका मूवमेंट। तो मूवमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे। ग्रोथ हो गया, ग्रोथ में क्या हमने कहा कि आपका सेल होता है, सेल के बाद टिश्यू, टिश्यू के बाद आर्गन, आर्गन के बाद आर्गन सिस्टम, आर्गन सिस्टम के बाद बॉडी का फॉर्मेशन होता है। यानी ग्रोथ दो तरह की होती है, एक होती है नंबर ऑफ सेल का बढ़ना और दूसरा होता है मास ऑफ सेल का बढ़ना। नंबर ऑफ सेल का बढ़ना भी ग्रोथ कहलाता है और मास ऑफ सेल का बढ़ना भी क्या कहलाता है, ग्रोथ कहलाता है। जब किसी ऑर्गेनिज्म के सेल का मास बढ़ता है, द्रव्यमान बढ़ता है, तो भी ग्रोथ के अंतर्गत आता है, और जब नंबर ऑफ सेल बढ़ती है यानी सेल की संख्या बढ़ती है तो वो भी किसके अंतर्गत आता है, ग्रोथ के अंतर्गत आता है। क्लियर है। नेक्स्ट है मूवमेंट। जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं one place to another place movement करने की क्षमता पाई जाती है। अब आप कहेंगे कि यहाँ पे तो जो प्लांट होता है वो मूव नहीं करता है, तो इसके लिए हम लोग सेकंड चैप्टर जब पढ़ेंगे कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में, तो वहाँ हम डिस्कस करेंगे कि प्लांट में भी मूवमेंट पाई जाती है, जिसे हम लोग ट्रोपिज्म कहते हैं, फोटोट्रोपिज्म कहते हैं, कीमोट्रोपिज्म कहते हैं, ठीक है, ट्रोपिज्म कहते हैं। तो ट्रोपिज्म के बारे में भी डिस्कस करेंगे। मूवमेंट पाई जाती है, प्लांट अपनी जगह पर स्थिर होते हुए भी उसकी रूट जो होती है ग्रेविटी के साथ नीचे जाती है, जो स्टेम होता है लाइट के साथ रिएक्शन करके ऊपर की दिशा में जाता है। और भी बहुत सारे फीचर होते हैं, सबको पढ़ेंगे। फोटोट्रॉपिज्म होता है, जियोट्रॉपिज्म होता है, कीमोट्रॉपिज्म होता है, केमिकल का इफेक्ट पड़ता है। आप देखे होंगे आपके इर्द गिर्द जो क्या करते हैं उसको ले आते हैं, घास के ऊपर डाल देते हैं बीडीसाइड्स, बीडीसाइड डाल देते हैं। बीडीसाइड मतलब बीट्स मतलब होता है खरपतवार, और साइड्स मतलब होता है सुसाइड करने के लिए। तो बीडीसाइड डाल देते हैं तो वो सुसाइड कर लेती है घास और घास जल जाती है। आपने देखा होगा गर्मी बरसात के दिनों में ऐसा किया जाता है, तो उसे क्या कहते हैं, कीमोट्रॉपिज्म। उसी तरह से हाइड्रोट्रॉपिज्म होता है। तो प्लांट में भी मूवमेंट पाई जाती है, कैसे होती है हम बताएंगे आपको जब हम लोग क्या पढ़ेंगे कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। तो आगे भी नेक्स्ट वीडियो में हम इसके बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे। उसके बाद है रिस्पायरेशन। रिस्पायरेशन में क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करना है और ऑक्सीजन को क्या करना है, इनटेक करना है, यानी intake of carbon dioxide and output of intake of sorry intake of oxygen and output of carbon dioxide. Carbon dioxide को निकालना है और ऑक्सीजन को क्या करना है, इनटेक करना है, लेना है, यानी intake of oxygen and output of carbon dioxide. इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, जल्दी से बता दीजिए, इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, रिस्पायरेशन कहते हैं। जब ऑर्गन ऑक्सीजन को ग्रहण करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को निकालता है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, रिस्पायरेशन कहते हैं। क्लियर है। बाकी एक और होता है कि प्लांट कभी-कभी क्या करता है, प्लांट कभी-कभी क्या अक्सर यही करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को इनटेक करता है और ऑक्सीजन को रिमूव करता है। इस प्रोसेस को हम लोग फोटोसिंथेसिस कहते हैं। क्या कहते हैं, फोटोसिंथेसिस कहते हैं। कंफ्यूज मत होइएगा, रिस्पायरेशन में प्लांट भी ऑक्सीजन को इनटेक करता है और कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करता है, जबकि जब प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड को इनटेक करता है और ऑक्सीजन को रिमूव करता है, और this process is called photosynthesis. उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, फोटोसिंथेसिस कहते हैं। तो प्लांट रिस्पायरेशन, प्लांट हो, एनिमल हो, बैक्टीरिया, कोई भी रिस्पायर, बैक्टीरिया में एनारोबिक बैक्टीरिया जो होती हैं वह जो होती हैं बिना ऑक्सीजन के रिस्पायरेशन कर लेती हैं, तो उनकी बात छोड़ दीजिए। बाकी सभी ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, जो प्रोकैरियोट यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म हैं, सभी ऑर्गेनिज्म कैसे करते हैं रिस्पायरेशन, ऑक्सीजन को इंटेक करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करते हैं, रिलीज करते हैं। क्लियर है।
नेक्स्ट है न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन क्या होता है? इनटेक ऑफ न्यूट्रिएंट, यानी पोषक तत्वों का ग्रहण करना और उससे बॉडी के लिए न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करना क्या कहलाता है? न्यूट्रिशन कहलाता है। नेक्स्ट है रिप्रोडक्शन। कोई भी ऑर्गेनिज्म अपने डेथ से पहले बायोलॉजिकल प्रोसेस है, रिप्रोडक्शन एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है जिसमें कोई भी ऑर्गेनिज्म अपनी डेथ से पहले, अपने मरने से पहले अपने जैसे ऑफस्प्रिंग को प्रोड्यूस करता है, इसी प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? रिप्रोडक्शन कहते हैं। आगे एक चैप्टर है रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म, तो हम लोग उसमें पूरा डिटेल डिस्कस करेंगे। यहाँ पे कुछ बेसिक पॉइंट को डिस्कस करेंगे, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में। आज सिर्फ इसका ओवरव्यू देखेंगे। क्लियर है? रिप्रोडक्शन क्या होता है? रिप्रोडक्शन दो तरह के होते हैं, एक होता है एसेक्सुअल मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन, एक होता है sexual method of reproduction. Asexual method of reproduction में क्या होता है कि जो ऑर्गेनिज्म रिप्रोडक्शन तो करता है लेकिन उसमें सेक्सुअल कॉपुलेशन नहीं होता है, उसे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं, और जिसमें सेक्सुअल मैटिंग होती है उसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं। Excretion, removal of toxic material to the body, body से वेस्ट प्रोडक्ट को या टॉक्सिक मटेरियल को बॉडी से बाहर निकाल देना क्या कहलाता है? एक्सक्रीशन कहलाता है। और नेक्स्ट है मेटाबॉलिज्म। तो मेटाबॉलिज्म के बारे में बताएंगे। मेटाबॉलिज्म क्या होता है? शरीर के अंतर्गत जितनी भी क्रिया होती है, जितने भी फंक्शन वर्क करते हैं, यानी formation of energy and deletion of energy, दोनों काम किसके अंतर्गत आता है? मेटाबॉलिज्म के अंतर्गत आता है। कैसे मेटाबॉलिज्म काम करता है इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे एक एक पॉइंट के बारे में characteristic feature of living things का नेक्स्ट वीडियो ही होगा आपका, जिसमें हम लोग ग्रोथ, ठीक है, ग्रोथ के बारे में, मूवमेंट के बारे में, रिस्पायरेशन और न्यूट्रिशन के बारे में डिस्कस करेंगे। सभी बेसिक कैरेक्टरिस्टिक फीचर को कंपेयर भी करेंगे और कैसे बताएंगे कि living things के अंतर्गत फंक्शनल है और नॉन लिविंग के अंतर्गत फंक्शनल नहीं है, क्या फीचर होते हैं, सबके बारे में नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। आई होप कि आपका वीडियो आज का आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों को शेयर करती है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में characteristic feature of living things के डिटेल स्टडी के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।